आप लोगों पता है कि भगवान में कभी कफ सिरफ नहीं पी है पूछ क्यों अरे क्यों कि खुदाना खास्ता यह बच्पन में जुना करते थे जोग एजए सब्सक्राइबर्स को परिशान मत लिए अगर सेल कुछ भी एक तो लॉगड़ान है उसको जहलना पड़ रहा है घर पर बैठी है अभी मिझको तो इसको जहलना है स्टे होम स्टे सेफ एंड वश्योर हैंड रगुलर लॉगड़ाइबर्स के पहले एपिसोड में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और इसी के साथ वेलकम बैक तो दी चैनल गाइस ऐसी वीडियो आपको ये चैनल पर मिलने वाली है तो यहाँ पर पहले कबर की बात करें तो यहाँ पर जियो वोड़ा फोन और एटेल यूज़ करने वाले कस्टमर्स के लिए खुशकबरी है कि उनकी इंकमिंग कॉल फैसिलिटीज को में थर्ड तक एक्स्टेंड कर दिया अब दूसरी कबर की बात करें तो यहाँ पर रियलमी का तीसरा 5G फोन आपको 3C सर्टिफिकेशन पर भी देखने को लिस्ट हो चुका है और उसी के साथ एक 5G फोन X3 सीरीज में आपको देखने को मिलने वाला है X3 सीरीज का X3 स्मार्टफोन जो है उसकी कुछ स्पेसिफिकेशन सामने आ चुकी है जहाँ पर आपको देखने को मिलती है 6.57 इंचिस की डिस्प्ले आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी और उसे के साथ 4100 इमेज की बैटरी देखने को मिलेगी और फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिलने ही वाली है जस्ट यह फोन 5G हो सकता है क्योंकि यह 20-25,000 के रेंज के बीच में आएगा और एक बजट स्मार्टफोन 5G लेकर के Realme आने वाला है तो अब आगे बात करें तो यहाँ पर Realme अपने टीवी पर काम कर रहा है यह सभी को पता है लेकिन Realme TV का remote Bluetooth certification पर लिस्ट हो चुका है जहाँ पर आपको देखने को मिलती है Bluetooth 5.0 का support भी देखने को मिलेगा और उसी के साथ यहाँ पर तीन अलग-अलग variants आपको Realme TV के देखने को मिलने वाले है जिसे हम Real TV कहते है एक 32 inches का होगा एक 43 inch का और 55 inch का जहाँ पर आपको QLED एक screen भी दे support मिलेगा लिन्वो लीजियन्स गेमिंग स्मार्टफोन जो है वहाँ पर आपको 90 वाट का charging support देखने को मिलने वाला है ओपो अपने 65 वाट के charging capacity के साथ क्लेम करता है कि 4000 इमेज की बैटरी को 35 से 40 मिनिट्स के अंदर चार्ज कर सकता है और यहाँ पर यह जो 90 वाट का fast charging जो 2022 या फिर 2020 लांच कर दिया है जहाँ पर आपल ने यहाँ पर आपको ए 13 बायोनिक्स चिप का support दिया है और उसी के साथ इसकी कुछ pricing निकल के आती है 40 से 42 थाउजन के बीच में और यहाँ पर आपल ने खुदने confirm किया है कि यह same to same smartphone iPhone 8 जैसा ही दिखता है तो कुछ जाला changes न देखने को मिलती है सिर्फ यहाँ पर आपको प्रोसेसर बदल चुका है और यहाँ आपको 12 MP का कैमरा देखने को मिलता है जो हमेशा से एपल अपने optimization से अपने software से अच्छा कर देता है उसकी image quality यहाँ पे OnePlus से खबर आ रही है जहाँ पे OnePlus 8 series launch हो चुकी है 14 अपरिल को जहाँ पर इसकी pricing बहुत ही भयानक रखी है इस बार OnePlus ने जहाँ पर 699 डॉलर का एक प्राइज यहाँ पर निकल के आता है OnePlus 8 के लिए जो 53 से 54,000 के लिए range में आता है और यह 80,000 70 to 80,000 के बीच में वेरी करता है OnePlus 8 Pro के लिए यह pricing बहुत ही जादा हाई है और प्राइज लगते है इस don't speak dollars we are coming with Indian pricing very soon तो India pricing थोड़ी बहुत कम होने वाली है तो यह खुशकबरी है जो OnePlus users है जो OnePlus 8 खरीदना चाते है उन लोगों के लिए लेकिन इतना ध्यान रखना कि GST 50% से बढ़ चुका है 12 से 18 टका हो चुका है तो यहाँ पे आपको बहुत कम price तो बिलकुल भी देखने नह गूगल अपने processors बनाना शुरू कर चुका है जहां पर Samsung Google की help करने वाला है यह 5 NMK processors बनाने के लिए तो अगर इस तरीके से बात करें तो Google अपने hardware को भी अपने software के साथ अच्छे सा optimize करने वाला है और नए Google Pixel phone में आपको यह जरूर देखने मिलेंगे लेकिन अगर इसी की ब करें OnePlus Z, जो OnePlus Z smartphone है वो शायद OnePlus 8 Lite या OnePlus Z के नाम से आने वाला है और June में यह specifically Indian market के लिए शायद launch हो सकता है ऐसा phone radar के तरफ से हमको पता चल रहा है Amazon और Flipkart की deliveries 21st April से शुरू होने वाली है Flipkart orders लेना शुरू कर चुका है Realme Narzo Series आपको 21st April को देखने मिलेंगी क्योंकि यह lockdown मे जिसे यह shift हो करके 21st को confirm आपको यह phones देखने भी लेंगे Narzo Series के और उसी के साथ शायद एक gaming smartphone भी Realme इसमें launch कर दे तो अब यहाँ पर Xiaomi के अगर बात करें तो Xiaomi ने अपना robot vacuum cleaner यहाँ पर इंडिया में 17 तारीक को launch कर दिया है जहाँ पर इसकी price कुछ 18,000 है यह crowdfunding में अभी भी यह आपको directly ship नहीं होने वाला है यह 15 September से ship होगा लेकिन Indian markets के लिए basically इन लोगों ने कुछ additions किये है जहाँ पर यह जाडू और पौचा दोरना लगाएगा vacuum plus mop है यहाँ पर आपको support मिलने वाला है तो यह robot vacuum cleaner इंडिया के लिए Xiaomi ने launch कर दिया है Xiaomi की दर्व से एक खबर आ रही है जहाँ पर Redmi Note 9 लिस्ट हो चुका है जहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है Mediatek का G80 Helio G80 का प्रसेजर आपको देखने को मिल रहा है और वही quad cameras है जो 48 megapixel का primary sensor है और यहाँ पर fingerprint sensor side mounted नहीं होंगे यहाँ पर यह rare mounted fingerprint sensor होगा So guys अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को like करना share करना अपने दोस्तों के साथ अपने family के साथ जो tech savvy है जो tech lover है उनके साथ ऐसी वीडियो शेर कीजिए और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए channel को subscribe कीजिए channel को subscribe करने के बाद bell icon भी दबा दीजिए त आप सबको पता है कि lockdown चल रहा है तो stay home stay safe be hero until the time goodbye